नमस्कार दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया वीमेन टीम ने दूसरे वनडे मैच में भारत को तीन रन से हरा दिया है। इसके साथ ही ऑस्ट्रेलिया ने तीन वनडे मैचों की सीरीज दो एक से अजय बढ़त बना ली है। पहले वनडे में ऑस्ट्रेलिया ने छह विकेट से जीत हासिल की थी। दोस्तों, आपको बताएं कि शनिवार को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया टीम ने 50 ओवर में 8 विकेट खोकर दो सौ अट्ठावन रन बनाए। जवाब में भारतीय टीम 50 ओवर में 8 विकेट खोकर 255 रन ही बना सकी। तो दोस्तों, आपको बताएं कि ऑस्ट्रेलिया की ओर से Ellyse Perry ने 50 रन की अर्धशतकीय पारी खेली और Phoebe Litchfield ने तिरसठ रन की पारी खेली। वहीं Annabel Sutherland ने तीन विकेट लिए। भारत से Deepti Sharma ने पांच विकेट लिए और Richa Ghosh ने छियानवे रन की पारी खेली। सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में दो जनवरी को होगा। इसके बाद दोनों टीमें तीन टी ट्वेंटी मुकाबले की सीरीज खेलेंगी। तो दोस्तों, आपको बताएं कि ऑस्ट्रेलिया के लिए पारी की शुरुआत कप्तान Alyssa Healy और Phoebe Litchfield ने की थी। हीली तेरह रन बनाकर आउट हो गई और वे Pooja Vastrakar की शिकार बनी। तीसरे नंबर पर Ellyse Perry आई और फिश के साथ पारी को संभाला। दोनों बल्लेबाजों के बीच सतहत्तर रन की साझेदारी हुई। चौबीसवें ओवर में Deepti Sharma ने पेरी का विकेट लेकर इस साझेदारी को तोड़ा। पेरी 50 रन बनाकर पेविलियन लौटी। तीसरे विकेट Beth Mooney के रूप में गिरा, वे 10 रन बनाकर आउट हुई। फीबी अट्ठानवे बॉलों में तिरसठ रन बनाकर आउट हुई। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया कोई भी बड़ी साझेदारी नहीं कर पाई। आपको बताएं कि भारत की ओर से Deepti Sharma ने पांच विकेट लिए। उन्होंने Ellyse Perry को Shreyanka Patil के हाथों कैच कराया। इसके बाद Beth Mooney को एलबीडब्ल्यू और Tahlia McGrath को बोल्ड किया। वहीं Annabel Sutherland और Georgia Wareham दीप्ति की बॉल पर कैच थमा बैठी। Pooja Vastrakar, Shreyanka Patil और Sneh Rana को एक एक विकेट मिले। भारतीय पारी की शुरुआत ठीक नहीं रही। yastika bhatia और Smriti Mandhana ने पारी की शुरुआत की। भाटिया चौदह और Smriti Mandhana चौंतीस रन बनाकर आउट हो गई। तीसरे नंबर पर Richa Ghosh और चौथे नंबर पर आई Jemimah Rodrigues ने टीम को मजबूती दी। दोनों के बीच अट्ठासी रन की साझेदारी हुई। जेमिमा चौवालीस रन बनाकर आउट जेमिमा चौवालीस रन बनाकर आउट हुई और यहां से भारत की पारी लड़खड़ा गई। कप्तान Harmanpreet kaur भी पांच रन बनाकर पेविलियन लौटी। यहां से Deepti Sharma ने ऋचा के साथ यहां से Deepti Sharma ने ऋचा का साथ दिया और सैंतालीस रन जोड़े। यह पार्टनरशिप चल नहीं पाई और घोष छियानवे रन बनाकर पेविलियन लौट गई। टीम के लिए यहां से चेज मुश्किल बनता चला गया। Amanjot Kaur भी चार रन बनाकर आउट हो गई। पूजा Deepti Sharma 24 रन और Shreyanka Patil 5 रन बनाकर नाबाद रही। ऑस्ट्रेलिया की ओर से Annabel Sutherland को 3 विकेट मिले और Georgia Wareham को 2 विकेट। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वीमेन टीम ने दूसरे वनडे मैच में भारतीय वीमेन टीम को 3 रन से हरा दिया है। इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया ने 3 वनडे मैचों की सीरीज 2-0 से अजय बढ़त बना ली है। पहले वनडे में ऑस्ट्रेलिया ने 6 विकेट से जीत हासिल की और आज 3 रन से जीत हासिल की है। और सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में 2 जनवरी को होगा। इसके बाद दोनों टीमें 3 टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेलेगी। तो दोस्तों बने रहिए नई नई अपडेटों के लिए हमारे साथ। यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वीमेन टीम ने दूसरे वनडे मैच में भारतीय वीमेन टीम को 3 रन से हरा दिया है। इसी के साथ ऑस्ट्रेलिया ने 3 वनडे मैचों की सीरीज 2-0 से अजय बढ़त बना ली है। पहले वनडे में ऑस्ट्रेलिया ने 6 विकेट से जीत हासिल की और आज 3 रन से जीत हासिल की है। और सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में 2 जनवरी को होगा। इसके बाद दोनों टीमें 3 टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेलेगी। तो दोस्तों बने रहिए नई नई अपडेटों के लिए हमारे साथ। यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।